Hello and welcome to the studio traders. Delta Corp को आज के दिन हमने ट्रेड किया था एंड पब्लिक TELEGRAM CHANNEL पर सभी के साथ ये Stock हमने शेयर किया था। शॉर्ट सेलिंग के लिए हमें डेल्टा कॉर्प को देखना था, ये भी हमने लिख दिया था। किस लेवल से हम इसके अंदर अपनी आइडेंटिफिकेशन कर रहे थे, ये भी सब कुछ हमने पब्लिक भी किया था एंड ख़ुद भी आज हमने डेल्टा कॉर्प को ट्रेड किया। लेकिन गलती ये हुई, गलती नहीं बोलेंगे, ये Stock पूरी तरह से साइडवे हो गया, क्योंकि मॉर्निंग में करीब 2% का आप देखोगे कि हाई से लेकर के लो तक ये करीब 2.09% तक मूव हुआ है। और मॉर्निंग की लास्ट की ब्लैक कैंडल बन जाने के बाद में पूरे दिन Stock साइड पर रहा, कोई बड़ा मूव नहीं देखी, एक ही हाई एक ही लो लगा एंड लो के बाद में फिर पूरे दिन साइड वे, मॉर्निंग के लो के पास में साइड वे मूवमेंट, और वहीं से देखिए इसने सपोर्ट लिया और सपोर्ट के बाद में फिर वहीं पर क्लोजिंग हो गई। तो पूरे दिन का मूवमेंट डेल्टा का आपका ये रहा। अब साइड वे हो जाने की वजह से कोई भी प्रॉफिट इस <laughs> प्रॉफिट तो छोड़ दीजिए, हमने पूरी तरह से हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ और प्रोफेशनली हमने अपने सिस्टम के अकॉर्डिंग जहाँ तक स्टॉप लॉस रखा तो वहाँ तक प्राइस के आने का वेट कर स्टॉप लॉस दिया। ओके, सो ऐसा नहीं है कि फिर हम अपने अमाउंट से जो हमारा प्री डिफाइंड अमाउंट है स्टॉप लॉस का उससे ज़्यादा दे रहे हैं। पेज को एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। सो 3000 का लॉस हमने पहले ही अपना तय कर रखा था एंड 3177 रुपये का लॉस हमने मार्केट को दिया। बहुत हार्ड ट्रेड नहीं था, ईजी था, बट मार्केट ने सपोर्ट नहीं किया तो स्टॉप लॉस हम लोगों का हिट हो गया। तो आज की वीडियो के अंदर हम लोग आज के ट्रेड को समझेंगे। Stock सेलेक्ट करने का एक बहुत अच्छा, बहुत बहुत अच्छा एक मेथड हम आपको बताएंगे, उसको अप्लाई करना अपने साथ में काफ़ी काफ़ी आप इंप्रूवमेंट देखोगे। डेल्टा कॉर्प के अंदर आज के दिन एक रेड कैंडल फॉर्म होनी थी। आप देखोगे कि डेली टाइम फ्रेम पर डेल्टा कॉर्प के अंदर एक रेड कैंडल ही फॉर्म हुई है, बट फॉर्म होने का जो तरीका रहा है, स्टॉप लॉस लेने के बाद में प्राइस फिर हमारा कहीं गया नहीं, वो वहीं पर क्लोज हो गया। क्या रीज़न था कि आज के दिन हम इसके अंदर शॉर्ट सेलिंग देख रहे थे? प्राइस का जो मूवमेंट आप देखोगे तो एक रेजिस्टेंस को ब्रेक करके प्राइस हमारा नीचे की तरफ आया था। आपको याद होगा कि एक ट्रेड अभी लास्ट ट्रेड हमने किया था, उसमें सेम मेथड के अकॉर्डिंग हमने बाइंग की थी एंड यहाँ पर हमने सेलिंग, क्योंकि ये हमारा स्विंग एरिया था। प्राइस ने क्या किया कि यहाँ से ये अप साइड की तरफ चला गया और यहाँ पर आया तो फिर हमने क्या किया था, बाई किया था। बट डेल्टा कॉर्प को आज के दिन हमने शॉर्ट किया। याद होगा अगर वो वाला वीडियो आपने देखा है तो उसमें ट्रेड हम यहाँ पर कर रहे हैं और एनालिसिस उसकी कुछ इस जगह पर हम करने की कोशिश कर रहे थे कि प्राइस ने एक रेजिस्टेंस को ब्रेक किया एंड ब्रेकआउट कर देने के बाद में फिर प्राइस हमारा सीधे ऊपर की तरफ चला गया और यहाँ आ गया। सिंपल सी चीज़ है, एक तो स्विंग यहाँ पर हमने देख लिया और प्राइस हमारा अप साइड की तरफ है, तो यहाँ पर ये पिछले कई दिनों से रेजिस्टेंस ले रहा था। करीब 3-4 बार प्राइस हमारा एक ही जगह से रिजेक्ट हुआ है, उसने रेजिस्टेंस लिया है और डाउन साइड का फॉल दिखाने से पहले पहले प्राइस ने क्या किया, हमारी एक मदर कैंडल का ब्रेकआउट कर दिया, विच इज़ ये ब्लैक वाली कैंडल। अब रेजिस्टेंस पर मदर कैंडल ने फॉर्मेशन बनाई अपनी और नीचे की दिशा में क्लोजिंग कर दी। अगर प्राइस हमारा स्ट्रांग है तो इसे क्या करना होगा, या तो प्राइस हमारा इस ब्लैक वाली कैंडल के ऊपर की तरफ जाए एंड यहाँ से सपोर्ट लेकर के ऊपर की तरफ निकल जाए। नहीं तो फिर प्राइस को अगर नीचे की तरफ जाना है तो हमारी ये वाली जो ब्लैक कैंडल है इसका लो नहीं टूटना चाहिए। सिस्टम के अकॉर्डिंग अगर हमारी इस ब्लैक वाली कैंडल का लो टूट रहा है तो कहीं ना कहीं इसके अंदर वीकनेस, वीक हो रहा है प्राइस। हो सकता है यहाँ पर भी हम लोग गलत हो कि प्राइस अपना प्रीवियस जो स्विंग है इस जगह पर आकर के और यहाँ से ये ऊपर की तरफ चला जाए। तो हमने प्रिकॉशंस लिए, हमने तुरंत ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं कर दिया। आप जब लेवल देखोगे जो हमने शेयर किए थे आप लोगों के साथ में, वो कहीं ये वाला जो पॉइंट था हमारा, ये जो ब्लैक वाली कैंडल है इसके जस्ट नीचे हमने शॉर्ट सेलिंग करने को बोला था, क्योंकि यहाँ पर कंफर्मेशंस हो जाएंगे। अगर प्राइस को ऊपर की तरफ निकलना तो क्या करेगा, ये वाली जो ब्लैक वाली कैंडल है यहाँ से प्राइस हमारा अप साइड की तरफ चला जाएगा। अगर नहीं गया, प्राइस ने नीचे की तरफ आकर के स्विंग बनाया और स्विंग को डाउन साइड की तरफ इसने क्लोजिंग कर दी। तो यहाँ पर हम लोगों ने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर लिया। अब सिर्फ एक चीज़ देखिएगा, हम लोग थ्री मिनट्स के टाइम फ्रेम पर चलेंगे and two zero five, five point one zero ये वाला पॉइंट देखना, यहाँ पर कुछ स्विंग्स लगे थे। देखिए प्राइस नीचे की तरफ आया एंड यहाँ पर देखिए स्विंग्स लगे। अब इन स्विंग्स को हम लोग कैसे समझ सकते हैं, लो तक आई मार्केट, यहाँ से अप में मूवमेंट नहीं हो रहा और एक मदर कैंडल फॉर्म हो रही है इस जगह, और यहाँ से फिर प्राइस ने नीचे की तरफ क्लोजिंग कर दी। ये अपना एंट्री का पॉइंट था। यहाँ से हम लोगों ने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया और वापस से फिर प्राइस पूरे दिन हमारा कहीं गया नहीं और वो साइड में रह गया। तो ये रीज़न था। देखिए दो चीज़ें समझ में आई कि क्यों हमने इसके अंदर शॉर्ट सेलिंग, आई होप कि क्लियर हुआ होगा आपको। लोअर टाइम फ्रेम पर तो समझ में आ रहा है कि यहाँ पर इसने हर्डल लिया, हमारी जो 942 की कैंडल है इसके बाद में प्राइस ने एक दो तीन, तीन कैंडल्स फॉर्म की, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट भी हुए हैं और इसके बाद में प्राइस ने ब्रेकआउट किया। वॉल्यूम के ब्रेकआउट के साथ साथ प्राइस ने नीचे की तरफ क्लोजिंग कर दी। इस वजह से हमने लोअर टाइम फ्रेम पर सेलिंग, अ, सेलिंग की थी। और हायर टाइम फ्रेम पर, अ, क्या चीज़ देखी, यहाँ पर दो कैंडल्स के ब्रेकआउट हमें देखने को मिल रहे थे। सबसे पहला, फिर से देखिए, सबसे पहला एक तो ये ब्लैक वाली candle, mother candle, previous to previous day की क्लोजिंग इसके नीचे हुई। ओके, अब यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि जो कल का लो है वो ब्रेक नहीं होना चाहिए, लेकिन प्राइस ने तो ब्रेक कर दिया। ठीक है, अब एक चीज़ क्या हम देख रहे हैं कि प्रीवियस जो स्विंग है हमारे ये वाले, अगर प्राइस को ऊपर की तरफ जाना है ना तो वो एक दो और या तो फिर ये तीसरी वाली लाइन कहीं ना कहीं से ऊपर चला जाए अगर इसको ऊपर जाना है, वरना अगर प्रीवियस स्विंग के नीचे भी निकल करके इसने मूवमेंट दिखाया हम लोगों को तो इसका मतलब कहीं ना कहीं इसके अंदर शॉर्ट सेलिंग हो सकती है। अब कल के दिन भी हम लोग डेल्टा को आपको सेम लेवल से देखेंगे, शॉर्ट सेलिंग ही करनी है। अगर मौका देती है मार्केट हमको शॉर्ट सेल करने के लिए तो फिर हम डेल्टा को आपको कल के दिन शॉर्ट सेल करने की कोशिश करेंगे। ओके, सो ये तो बात हुई डेल्टा कॉप की। एंड अब बढ़ते हैं हम लोग स्टॉक सिलेक्शन के मेथड की तरफ। अब देखिए स्टॉक सिलेक्शन का क-, कौन सा तरीका है। हम लोग चलेंगे money control. Money control open कर लिया। मनी कंट्रोल में एक काफ़ी अच्छी चीज़ है, आ, Market all states, all states में जाकर के जब आप नीचे की तरफ आओगे तो देखिए यहाँ पर दो चीज़ें अपने काम की हैं, हालांकि है काफ़ी चीज़ें, अभी हम लोग दो चीज़ें देख रहे हैं। एक तो ये increase in open interest and increase in price, second increase in open interest and decrease in price. एक तो है इंक्रीज इन प्राइस और दूसरा है डिक्रीज इन प्राइस। सिंपल सी चीज़ याद रखनी है, इंक्रीज इन ट्रेंड आइडेंटिफाई हो रहा है, स्टॉक सिलेक्शन के मेथड से ही ट्रेंड आइडेंटिफाई हो रहा है। इंक्रीज इन प्राइस में हम लोग बाई करते हैं, डिक्रीज इन प्राइस में हम लोग शॉर्ट सेलिंग करते हैं। याद रखने का सबसे सिंपल तरीका है, या फिर आप इसको ऐसे समझिए, टेक्निकल लैंग्वेज में बोला जाता है long buildup and short buildup. अगर इंक्रीज हो रहा है प्राइस, ओपन इंटरेस्ट अगर इंक्रीज हो रहा है तो वो होता है लॉन्ग बिल्डअप, डिक्रीज हो रहा है इसका मतलब होता है शॉर्ट बिल्डअप। अगर लॉन्ग बिल्डअप हो रहा है तो हम लोग बाइंग करते हैं, और अगर शॉर्ट बिल्डअप हो रहा होता है तो फिर हम लोग शॉर्ट सेलिंग करते हैं। ओके, तो यहाँ पर increase in open interest and increase in price click करो। क्लिक कर देने के बाद में अब एक ऑप्शन आपको और देखना पड़ेगा जो कि यहाँ पर है इंक्रीज परसेंटेज। इंक्रीज परसेंटेज पर एक लास्ट क्लिक करोगे आप और आपके पास आपके ट्रेड करने के लिए स्टॉक्स आपके पास आ जाएंगे, जैसे O F S S, C U B, Page Industries, Britannia, S B I Life, Bandhan Bank. इन सभी स्टॉक्स के अंदर आज के दिन आपको बाइंग करनी थी। अगर कोई भी स्टॉक नीचे की तरफ जा रहा होगा या शॉर्ट हो रहा होगा, गिर रहा होगा, तो फिर वो जाए, हमें मतलब नहीं है उससे। सबसे पहला स्टॉक कौन सा है? O F S S. O F S S को हम लोग देखें। अब ये ओ एफ एस एस है, ओ एफ एस एस को आप फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर ले आओ। फाइव मिनट पर इसमें क्या हुआ है देखिए, पूरे दिन ये स्टॉक आपका अप साइड में रहा, कोई भी इसके अंदर डाउन मूव नहीं आई है। प्राइस ने एक लो लगाया, आई थिंक यहाँ पर एक लो है और प्राइस का ये हाई है। कितने परसेंट का मूव हुआ है? अप साइड की तरफ एक मूव, वन साइडेड मूवमेंट इसने दिखाया, करीब ढाई परसेंट ये स्टॉक चला है। इसके अलावा दूसरा, इतना सिम, इतनी सिंपल टेक्निक है ये ट्रेड एग्जीक्यूट करने की। आप लोग increase open interest and increase in price होगा, आप लोग उसको बाई करोगे। Increase in open interest and decrease in price में हम लोग शॉर्ट सेलिंग करते हैं। तो O F S S buying. अब दूसरा स्टॉक देख लो आप, जैसे कि सी यू बी है, पेज इंडस्ट्रीज़ है, ये तो ट्रेड नहीं करता कोई। अब ब्रिटानिया देख लो, कॉपी, यहाँ से हम लोग ब्रिटानिया देख लें। ब्रिटानिया में देखिए शॉर्ट सेलिंग हुई है। अच्छा, इनमें सब में क्या होता है, अब जैसे ब्रिटानिया को हम लोगों को ट्रेड करना है तो सबसे पहला तो हम लोग अपना एक लेवल देखेंगे कि किस लेवल से हम लोगों को बाइंग करनी है, फिर किस लेवल से सेलिंग करनी है। ट्रेड एग्जीक्यूट करने के बहुत सारे मेथड्स ऑलरेडी हमने आपको बता रखे हैं। लास्ट वीडियो जो हमने अपलोड किया हुआ है उसमें उसका टॉपिक आप देखोगे, आप वो लास्ट वीडियो देखना, इस वीडियो के जस्ट पहले जो वीडियो हमने अपलोड किया ना उसको देखना। उस वीडियो के लास्ट में हमने ट्रेड एग्जीक्यूट करने की दो टेक्निक्स बताई हैं। कोई भी कहीं से भी आप ट्रेड, कहीं से भी स्टॉक सेलेक्ट करो, ट्रेड करने के लिए उन टेक्निक्स का यूज़ कर लो। जो स्टॉक उन टेक्निक्स के थ्रू ट्रेड हो रहा होगा उसको ट्रेड करो, अदरवाइज छोड़ दो स्टॉक, जाने दो। अब जैसे ब्रिटानिया है, हमने क्या बताया कि हम लोग इसके अंदर सिर्फ बाइंग करते हैं क्योंकि इंक्रीज इन प्राइस, क्योंकि इंक्रीज इन प्राइस है, increase in open interest and increase in price, so हम लोग सिर्फ बाइंग करते हैं। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, हम देख रहे हैं कि प्रीवियस डे में इसके अंदर एक मदर कैंडल फॉर्म हुई है।
प्रीवियस डे में एक मदर कैंडल फॉर्म हुई है। तो बाइंग करने के लिए हम क्या देख रहे हैं कि या तो इस कैंडल के ऊपर प्राइस निकल जाए अगर बाई करना है, और सेल तो करना नहीं, तो प्राइस अगर नीचे निकल रहा है तो फिर जाने दो, फिर हम ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे। तो एक तो ये टेक्निक हो गई। दूसरी इसके अलावा कि जैसे प्राइस के स्विंग्स के थ्रू अगर हमें ट्रेडिंग करनी है तो फिर यहाँ से हम लोग अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। ये मेरा प्राइस का एक स्विंग है, यहाँ से प्राइस हमारा नीचे की तरफ गया था, प्राइस ऊपर की तरफ आया और यहाँ से फिलहाल ये सब ट्रेड एग्जीक्यूट करने की ट्रिक है। ट्रिक ट्रिक बोलना सही नहीं है, ट्रेड एग्जीक्यूट करने की टेक्निक्स हैं ये सारी। तो उन टेक्निक्स के ऊपर तो हम डिस्कशन नहीं कर रहे हैं। एक ट्रेड एग्जीक्यूट जो स्टॉक सिलेक्शन होता है वो स्टॉक सिलेक्शन हम किस तरह से करेंगे। सो आपको क्या मिल जाता है इस जगह से बाइंग या सेलिंग, वो दूसरी बात है, लेकिन स्टॉक्स के अंदर किस स्टॉक में क्या करना है ये सिंपल सी चीज़ आपको समझ में आनी चाहिए। तो ब्रिटानिया है, बाइंग करनी है, अगर ये स्टॉक गिर रहा होगा तो फिर गिरने देंगे। अगर आपको इसके अंदर सेलिंग्स के कंफर्मेशन मिलेंगे तो फिर सेल होने तो हम करेंगे नहीं, हम सिर्फ बाइंग करेंगे। अब इसके बाद में S B I life, S B I life में वॉल्यूम थोड़ी सी कम होती है, तो इस, इस स्टॉक को अगर आप अवॉइड करो, ट्रेड एग्जीक्यूट अगर नहीं भी करते तो कुछ बहुत वो नहीं है, आप इसको अवॉइड कर सकते हो। अब जैसे ये बंधन बैंक है, बंधन बैंक देख लो आप, कॉपी, जिन भी स्टॉक्स के अंदर वॉल्यूम्स कम रहती है उसको ट्रेड करने से हम लोगों को बचना चाहिए, फिर वो साइड वे होने के मूवमेंट ज़्यादा रहते हैं या फिर मैनिपुलेशन ज़्यादा होता है उनके अंदर। अब बंधन बैंक है, बंधन बैंक में क्या हुआ है, पूरे दिन ये स्टॉक देखिए अप साइड में रहा है पूरे दिन। इसके अंदर ग्रीन कैंडल फॉर्म होनी थी, कलर क्या बना है देखिए, ग्रीन कैंडल फॉर्म हुई। और वैसे भी देखोगे तो स्विंग ट्रेडिंग के लिए बंधन बैंक अभी बहुत सही जगह पर है। इसके बाद में नेक्स्ट स्टॉक देख लेते हैं, जैसे मैकडॉवल है, एम जी एल है, आई जी एल है। आप हिंदुस्तान कोई भी उठा लो, आप एम जी एल ले लो, कॉपी कर लो एम जी एल को, ये लास्ट है। इसके बाद में फिर हम लोग डिक्रीजिंग में चलेंगे, paste and Mahanagar gas limited. यहाँ पर देखिए क्या हुआ, हायर टाइम फ्रेम पर एक ग्रीन कैंडल फॉर्म होनी थी, ग्रीन कैंडल फॉर्म हुई है। फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर जब आप देखोगे तो पूरे दिन देखिए ये स्टॉक सिर्फ ऊपर की दिशा में ही गया है, पूरे दिन ये अपसाइड की तरफ रहा है। वापस आ जाते हैं हम लोग पीछे, बैक करते हैं and increase in open interest and decrease in price, इस पर क्लिक कर लीजिए। Decrease in price and increasing percentage, इस पर एक बार क्लिक ज़रूर कर लीजिएगा। इसको अगर आप भूल गए तो ऊपर नीचे हो जाएंगे digits. Decrease in price, okay. अब देखिए आरती इंडस्ट्रीज़, आरती एक दो तीन, तीन तीन बार आया। इसको ऐसे ही नहीं, ऐसा नहीं है कि कल आप स्टॉक उठाओ, कल ही ये स्कैनर ओपन करो और फटाक से ट्रेड एग्जीक्यूट करना चालू कर दो, ऐसा मत कीजिएगा। पहले कुछ दिन देखिए, कुछ दिन देखिए, इसके बाद फिर ट्रेड एग्जीक्यूट। थोड़ा सा कोई भी सिस्टम अगर आपको नया देखने को मिल रहा है या आप कुछ एक नया सिस्टम बनाने की कोशिश करते हो, फिर बनाते हो, किसी को आ, कोई एक सिस्टम अपना नया अपनी तरफ से आप जनरेट करते हो। गलतियां शुरुआत में मे भी ऐसी हो जाती कुछ लोगों से कि बना ली और बनाने के बाद में इतना कॉन्फिडेंट कॉन्फिडेंट हो जाते हैं उसके ऊपर कि बड़ी क्वान्टिटी के साथ काम करने लगते हैं। आरती इंडस्ट्रीज़ है, आरती इंडस्ट्रीज़ देखिए क्या किया, पूरे दिन इसने डाउन मूव दिखाया है, पूरे दिन। ट्रेड एग्जीक्यूट करने की टेक्निक्स फिलहाल चलिए यहाँ पर एक बार देख लेते हैं, टेक्निक्स वगैरह बताने का कुछ वो नहीं है। यहाँ पर देखिए क्या हुआ है, टेक्निक्स के ऊपर ऑलरेडी हमने वीडियोज़ अपलोड किए हैं, इस वजह से हम बार बार मना कर रहे हैं। अब देखिए कितना सिंपल सा प्राइस एनालिसिस है। एक आपका सपोर्ट एरिया है, प्राइस आपके सपोर्ट के नीचे जा ही नहीं रहा है, यहीं पर सपोर्ट ले रहा है बार। मालूम है आरती इंडस्ट्रीज़ को हमें शॉर्ट करना है। अब एक, एक लेवल पर प्राइस हमारा गिर रहा है, वो सपोर्ट ले रहा है। अगर प्राइस इसके नीचे गया तो क्या हम इसको शॉर्ट कर सकते हैं? पहले से हम लोगों को मालूम है कि आरती इंडस्ट्रीज़ को हमें शॉर्ट करना है। अपनी रीडिंग करो, लेवल्स निकालो, लेवल्स के ऊपर अपने एंट्रीज का कंफर्मेशन लो, ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो। एक सही मेथड मिल जाने से पता है क्या होता है ना, कॉन्फिडेंस आता है। मन में जो वो हलचल मचती है ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले वो कम हो जाती है। कॉन्फिडेंस रहेगा तो फिर आप ट्रेड एग्जीक्यूट करने में फिर ज़्यादा हिचकिचाओगे नहीं। प्रॉब्लम क्या आएगी, बस एक ही चीज़ है, मनी मैनेज मनी मैनेजमेंट करो, रिस्क मैनेजमेंट करो और ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो। इसी के ऊपर मास्टर करना होगा, है ना। फिलहाल कहने में और बात करने में ये सारी चीज़ें बड़ी आसान लगती हैं, बट एक्चुअली जब रियल मार्केट में काम करने जाओ तो कुछ कुछ पॉइंट्स पर आकर के फिर आप फंसते हो, उन्हें फिर मास्टर करना पड़ता है। अगर इतना ईजी इतना ही आसान हो फिर तो सभी लोग कर लें, है ना, सभी लोग कर लें। लास्ट वीडियो में भी हमने आपको बोला था कि कुछ आपके अंदर स्पेसिफिक स्पेसिफिक होगा तभी काम कर पाओगे, और वो चीज़ डेवलप की जाती है। ऐसा नहीं है कि किसी इंसान के अंदर जन्म से ही वो सारी चीज़ें होती हैं, वो डेवलप की जाती हैं, धीरे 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 डेवलप की जाती हैं, निरंतर कॉन्टीन्यूस प्रैक्टिस से वो चीज़ें डेवलप हो जाती हैं। दूसरा स्टॉक ले लीजिए आप, पीएनबी है, एयू बैंक है, आरती, अपोलो टायर, पीएनबी ले लीजिए। कोई स्टॉक अगर ऊपर जा रहा है, अब जैसे हम लोग डिक्रीजिंग में आए हैं, डिक्रीजिंग के स्टॉक्स हमने उठाए हैं, तो यहाँ पर अगर कोई स्टॉक ऊपर जा रहा है तो फिर जाने दो, बाइंग तो हमें करनी नहीं। अब देखिए यहाँ पर क्या हुआ है, गया ना, पूरे दिन आपका पंजाब नेशनल बैंक नीचे ही गिरा है। मॉर्निंग में एक बार आप मनी कंट्रोल पर जा करके और जो सेटिंग्स के थ्रू हमने ट्रेड अभी सिलेक्ट करना बताया स्टॉक्स को, वहाँ से स्टॉक्स को सिलेक्ट करो और सिलेक्ट करने के बाद में देखो कि कौन कौन से स्टॉक्स आपके अप में हैं, टॉप फाइव या टॉप सिक्स पकड़ लो। वहाँ से टॉप फाइव स्टॉक्स को पकड़ने के बाद में अपने लेवल्स निकाल लो और देख लो कि कौन से लेवल्स पर वो स्टॉक आपको ट्रेड करने का मौका दे रहा है, आपके अपने लेवल्स कौन से हैं, और आपके लेवल्स के पास में ही आपको अपने एंट्रीज के और स्टॉप लॉसेस के कंफर्मेशन चाहिए और आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। ऐसे नहीं है कि आरती इंडस्ट्रीज आ गया और नाइन फिफ्टीन के पहले ही कैंडल देख करके आप ट्रेड करने बैठ गए। उसके ऊपर डेली टाइम फ्रेम पर आप रीडिंग करोगे, अपने लेवल्स निकालोगे, लेवल्स निकालने के बाद में एंट्रीज और स्टॉप लॉसेस के कंफर्मेशन लोगे, रिस्क और मनी को मैनेज करने के बाद में ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे, है ना। तो ये एक तरीका है, धीरे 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 करके आप आगे बढ़ जाओगे। वरना ये सब नहीं करना तो फिर आप ऑप्शन करो और ऑप्शन बाइंग और जो भी जनरली सभी लोग करते हुए वो करो, तो उसमें मज़ा आता है, वही करो, प्रॉफिट लॉस उसमें होगा, आप खुश रहो। वरना एक टेक्निक्स के थ्रू काम करना है, एक प्रोफेशनल वे में काम करना है, तो मेहनत करनी पड़ेगी, बैठे बैठे नहीं मिलेगा। इतना काम करो, जो भी चीज़ें हमने बताई, कहीं पर भी कंफ्यूजन हो, कुछ अगर क्वेश्चन हो मन में तो हमें कमेंट कर दो, उसका रिप्लाई हंड्रेड एंड वन परसेंट मिलेगा आपको, ठीक है। तो आई होप कि आज की चीज़ें आपको समझ में आएंगी, जो भी टेक्निक्स अभी हमने बताई हैं और जिस तरह से आज की ट्रेड की एनालिसिस हमने की। अपने हाथ में कुछ नहीं रहता, अगर मार्केट को साइड वे होना तो फिर वो हो जाएगी, आप चाहे जितनी अच्छी एनालिसिस लगा लो। अब आज मार्केट अगर साइड वे हो गई है, कहाँ पर हम लोग गलती करते हैं, मार्केट साइड वे हो गई, हमें तो आता ही नहीं है, यह कहीं ऐसा तो नहीं कि हम गलत कर रहे हैं, अपनी स्टडी के ऊपर फिर शक होने लगता है, उससे आने वाले ट्रेड्स आपके प्रभावित होते हैं। ये नहीं करना है, जाने दो ना, मार्केट को ब्लेम करो, मार्केट को ब्लेम करो, नहीं थी अच्छी मार्केट, गया स्टॉप लॉस, कल फिर नए कॉन्फिडेंस के साथ में फिर से हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। Okay, so thanks, good bye and video अच्छा लगता है तो उसको लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा and we will meet again.